श्री राम भक्त हनुमान जी अजर अमर है, वह हर युग में विराजमान है। कहते हैं कि हनुमान जी की पूजा और अर्चना करने से व्यक्ति के सभी संकट दूर हो जाते हैं। हनुमान जी की पूजा के लिए मंगलवार व शनिवार का दिन शुभ माना जाता है। इस दिन विधि विधान से पूजा करने से भक्तों के सभी दुख दूर हो जाते हैं। हनुमान जी को संकट मोचन भी कहते हैं, क्योंकि वह अपने भक्तों पर आने वाले तमाम कष्टों व परेशानियों को हर लेते हैं। ऐसी मान्यता है कि भगवान हनुमान जी जल्दी से प्रसन्न होने वाले देवता हैं। भगवान हनुमान जी सभी मनोकामनाएँ पूर्ण करते हैं। अगर घर में वास्तु दोष हो तो हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। ऐसा करने से घर की नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। हनुमान जी के कई रूप हैं और उनके हर रूप की तस्वीर को घर की अलग अलग दिशा में लगाने का अपना महत्व है। आइए अब जानते हैं कि घर की किस दिशा में हनुमान जी की तस्वीर लगाएँ। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर और लाइक कर दीजिएगा। हनुमान जी की पंचमुखी तस्वीर घर में लगाने से घर की परेशानियाँ दूर होती हैं और घर में माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। हनुमान जी की फ़ोटो को हमेशा दक्षिण दिशा में लगाना चाहिए। दक्षिण दिशा में हनुमान जी का प्रभाव अधिक होता है। वास्तु के अनुसार घर में आने वाली नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव नहीं पड़ता। वास्तु शास्त्रों के अनुसार घर की सीढ़ियाँ, किचन या खाली पड़े स्थान पर हनुमान जी की फ़ोटो ना लगाएँ। राम दरबार में राम जी के चरणों में बैठे हनुमान जी की फ़ोटो घर की बैठक में लगानी चाहिए। इससे परिवार में आपसी प्रेम व विश्वास और एकता बनी रहती है। हनुमान जी के संजीवनी बूटी लाते हुए उड़ते हुए हनुमान की फ़ोटो उस व्यक्ति के कमरे में उत्तर दिशा में लगाएँ जिसे नौकरी की आवश्यकता है। इससे तरक्की और सफलता मिलती है। वास्तु के मुताबिक हनुमान जी की प्रतिमा या फ़ोटो कभी भी शयन कक्ष में नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि पवन पुत्र हनुमान जी ब्रह्मचारी हैं। इसलिए भगवान हनुमान जी की फ़ोटो को मंदिर या पवित्र स्थान पर साफ़ सुथरी जगह पर ही लगाना चाहिए और भक्ति भाव से पूजा करनी चाहिए।